अपने और हमारे सबके चैनल BOSSOFINDIANSHAREBAZAAR में आपका सभी का स्वागत करता हूँ। आज हम जो वीडियो से रिलेटेड बातें करने वाले हैं, दो बहुत अच्छे एफएमसीजी सेक्टर के दिग्गज शेयर हैं, उनसे रिलेटेड बातें करने वाले हैं। कुछ एक शेयर में तो एक बेहतरीन न्यूज़ पे न्यूज़ आए जा रही है, उससे रिलेटेड हम बातें करेंगे, उसकी न्यूज़ देखेंगे। और बताना चाहता हूँ कि दोनों शेयर ही फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है और बहुत पहले भी रिकमेंड मैंने आपको बताया है, एक एक दो दो बार वीडियो बनाई है और बताया है कि इस शेयर की तरफ ध्यान दीजिए, बहुत शेयर आपको मल्टी बैगर रिटर्न दिए और आपको दिए भी है। तो वीडियो की तरफ चलते हैं, तो आइए वीडियो की तरफ चलते हैं। बट बिफोर that आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप हमारे चैनल BOSSOFINDIANSHAREBAZAAR, जो आप सभी का चैनल है, ओके, इसे सब्सक्राइब करें, शेयर करें और हमारे हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट करें लाइक करके, कमेंट करके, एज वेल एज आप इस चैनल को दूसरे लोगों के पास पहुंचा के इसमें मदद करिए। और नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है, अगर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको फ्री में Angel Brokin के साथ डीमैट अकाउंट ओपन हो जाएगा। बहुत सारे फ़ायदे हैं इसके। और एज वेल एज बात की जाए, यहाँ पर एक और लिंक है, श्री राम जी का अयोध्या में जन्मभूमि पे मंदिर बन रहा है, ओके, वहाँ पर के लिए आप डोनेट कर सकते हो, उस मंदिर को बनाने में एक पुण्य काम में मदद कर सकते हैं और अपनी इच्छा अनुसार जितनी आपकी श्रद्धा हो उतना आप दान दे सकते हैं। तो आइए वीडियो की तरफ चलते हैं। तो जिस शेयर से रिलेटेड बातें कर रहा हूँ वो सबसे पहला शेयर है, सबसे पहले शेयर का नाम है marico. शेयर का नाम है marico, जिसका प्राइस चार सौ चौबीस रुपये के आसपास चल रहा है, ओके। जिस अगर हम बात करें 52 वीक लो की, तो 52 वीक लो 234 रुपीज़ के आसपास चल रहा है और 432 रुपीज़ 11 जनवरी को ये इसका 52 वीक हाई लगाया था। और यहाँ पर देख सकते हैं लगभग उन्नीस लाख चौंसठ हज़ार एक सौ चार शेयर रुपये के, सॉरी, इतने शेयर डिलीवरी बेसिस पर उठाए गए, लगभग 43% के शेयर। और ये वीडियो मैंने बहुत टाइम पहले भी आपको बताया था और आपको बताया था 360 रुपये पे जब ये शेयर चल रहा था, ओके। और आज, आज अगर इसकी कीमत देखते हैं तो आज इसकी कीमत कितनी है, 424 रुपये, ओके। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये मैंने आपको वीडियो बताया था और आपको बताया था कि इस शेयर में आप इन्वेस्ट करिए। 30 सितंबर की ये वीडियो है, बट आप अगर आप कहेंगे 30 सितंबर इतने सारे शेयर है जो कि इत सितंबर से अभी तक तो डबल डबल रिटर्न दे दिए, ट्रिपल रिटर्न दे दिए और आपके इस शेयर को ने कुछ रिटर्न नहीं दिया, तो ये आपको बताना चाहता हूँ इस शेयर का नाम जो है ना marico है, ओके। और ये वो शेयर है, ओके, जो आपको मल्टी बैगर रिटर्न्स तो देते ही देता है, ओके। और मैं आपको बताऊंगा ये स्लो चलने वाला शेयर है, तो ये उस फिलॉसफी पे काम करता है, slow and steady wins the race. कछुए और खरगोश की आपने कहानी सुनी होगी ना, तो उस स्टडी पे काम करता है, उस फिनोमिना पे काम करता है। 2 रुपये का शेयर था, आज की डेट में 424 रुपये में मिल रहा है। बोनस, प्लेट, डिविडेंड सब कुछ देने वाला ये शेयर है। तो इसको इस चीज़ से मत आकिए कि ये स्लो चलता है तो इसलिए इसने डबल रिटर्न नहीं दिए, बट ये बेहतरीन रिटर्न है कि आपका रिस्क कम है इस, इस शेयर में इन्वेस्ट करने पर। पैंसठ परसेंट के रिटर्न्स फिर भी इसने अपने बिलो से दे दिए। अगर बात करूँ तो ये शेयर आपका स्लो डेफिनेटली चलता है, बट रिटर्न्स के मामले में अच्छा है। लॉन्ग टर्म के अगर व्यू है आपका, आपको जल्दबाजी नहीं है, आपको पैसा वेल्थ क्रिएट करनी है तो ये शेयर को अपने पोर्टफोलियो में रख लिएगा। ओके, इसकी पूरी फंडामेंटल स्टडी कर रखी है। नारियल तेल जो आप यूज़ करते हैं, ओके, कौन सा आ, जो आप इसके आप चले जाइएगा पैराशूट जो इसका है, ओके, ये ऑयल SAFFOLA जो इसके ब्रांड है, ये सारे के सारे इसी के ब्रांड है। आप इस, इसकी वीडियो पे चले जाइएगा तो आपको पता चलेगा कि ये ये शेयर वही वही शेयर है जो जिसके बारे में हम बातें कर रहे हैं। काफ़ी दिग्गज शेयर है, इससे रिलेटेड दो न्यूज़ है। सबसे पहली न्यूज़ सबसे पहली न्यूज़ है ये जो आपके सामने दिख रही है। तो क्या तो marico लॉन्च करने जा रहा है क्या नूडल्स, किसे कंप्लीट करने के लिए? देखिए नेस्ले के आपको नूडल्स मिल जाती है, मैगी, आईटीसी का यिप्पी आपको मिल जाता है, बट marico का अब खुद का एक ब्रांड SAFFOLA के नाम से एक ब्रांड के अकॉर्डिंग SAFFOLA नूडल्स करके आपको मार्केट में अब आने को आने को दिखेगा। तो यहाँ पर एक और ब्रांड को उतारने जा रहा है। और इसके अलावा एक और इससे रिलेटेड न्यूज़ क्या है, तो एक और न्यूज़ ये है कि ये डिविडेंड देने जा रहा है। तो इनकी दे भी सकता है, नहीं भी दे सकता, बट अगर इन्होंने इनकी कंपनी ने कहा है देंगे तो आपको देंगे। तो तीन तारीख को पता चल जाएगा, तो आपको इंटरिम डिविडेंड भी यहाँ पर मिल सकता है। तो शेयर भी अच्छा है और डिविडेंड के मामले में तो कंपनी काफ़ी बेहतरीन है। 2019 में देखिए, 2020 में तीन बार डिविडेंड दे चुका है और ये इंटरिम डिविडेंड एक और बार देने जा रहा है। ओके, आप देख लीजिएगा इसे। और बेहतरीन शेयर है, अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर लीजिएगा। यहाँ पर अगर हम देखें market cap large cap company है, काफ़ी अच्छे फंडामेंटल्स है। रिजल्ट्स की बात करें तो इस बार का प्रॉफिट देखिए 307 करोड़ रुपए का यहाँ पर प्रॉफिट है, जो कि पिछले क्वार्टर से अच्छा है। अगर ईयर एंड ईयर बेसिस पे देखें तो पिछले बारह महीने ग्यारह सौ छियालीस करोड़ रुपए का प्रॉफिट है। ओके, रिजर्व्स देखिए पैंतीस सौ छियालीस करोड़ रुपए के रिजर्व्स है और वो बिल्कुल थोड़ी सी तीन सौ छब्बीस करोड़ रुपए की बोरोइंग है। बट इन्वेस्टमेंट 936 करोड़ रुपीस का इन्वेस्टमेंट। कैश इक्विवेलेंट की बात करें 785 रुपीज़ करोड़ रुपीस का यहाँ पर कैश इक्विवेलेंट है। आरओसी की बात करें तो देखिए यहाँ पर कितना 43% है। तो ये जो अगर शेयर को रख लिया ना आपने तो आपके पोर्टफोलियो में चार चांद लगा देगा, आपकी ऐसी वेल्थ क्रिएट कर देगा आपने सोचा भी नहीं होगा। ओके, 60% के आसपास प्रमोटर्स, फॉरेन इन्वेस्टर, ओके, इससे बढ़ाते जा रहे हैं अपनी हिस्सेदारी चौबीस परसेंट की, DIIS नौ परसेंट की, गवर्नमेंट के पास ही पॉइंट वन एट परसेंट की, पब्लिक के पास five point nine five percent की। ओके, इतनी हिस्सेदारी यहाँ पर है। तो पब्लिक के पास देखिए क्या है, ना के बराबर, केवल ना के बराबर हिस्सेदारी पब्लिक के पास है। पब्लिक के पास आपको बात करूँ तो थोड़ी सी हिस्सेदारी है, पब्लिक के पास है ही नहीं एक तरीके से अगर माना जाए तो। पब्लिक के पास केवल पॉइंट वन परसेंट की हिस्सेदारी पब्लिक के पास है, बाकी सारी हिस्सेदारी बड़े बड़े लोगों ने ले रखी है। तो इस शेयर की तरफ नज़रें बना के रखिएगा, काफ़ी बेहतरीन फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर है। इसके अलावा एक दूसरा शेयर है, उससे रिलेटेड बातें कर लेते हैं। तो उस शेयर से रिलेटेड अगर बात करें तो सेवन एटी नाइन रुपीज़ पे ये शेयर चल रहा है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखेंगे, काफ़ी बेहतरीन पाँच रुपये का शेयर था, सेवेंटी एटी नाइन पे चल रहा है और थ्री हंड्रेड के आसपास मैंने ये बताया था। तो कंपनी का नाम है ये ADF foods लिमिटेड, आपने देख लिया होगा। तो ADF foods लिमिटेड देखिए चार सौ उन्नीस रुपये पे सोलह सितंबर को यहाँ पर अगर मैं आपको चार सौ उन्नीस रुपये पे बताया था ये शेयर। अगर देखा जाए तो डबल की ओर ही भागे जा रहा है। और अगर हम फिर उसके बाद एक और बताया था छः सौ सात रुपये पे जब ये शेयर चल रहा था सात दिसंबर को, तब मैंने ये बताया था। और आज की डेट क्या है, आज उन्नीस तारीख है। फिर दोबारा मैं आपको बता रहा हूँ कि ये शेयर काफ़ी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, लगभग आठ सौ रुपये पे शेयर आ गया है, लगभग eight ninety ninety five percent के रिटर्न्स आपको दे दिए हैं जब से मैंने वीडियो इस शेयर को रिकमेंड किया है। इस शेयर से रिलेटेड अगर बात करें एक सौ तेईस रुपये पे ये चौबीस मार्च को मिल रहा था और अब eighty one eight two twenty two rupees पे सोलह फरवरी को इसने अपना फिफ्टी टू वीक हाई भी लगा दिया है। बत्तीस परसेंट की डिलीवरीज देखी गई है उठाती हुई और कोई शेयर अपना बेचने को रेडी ही नहीं है। एक बात की जाए अगर यहाँ पर देखा जाए तो देखिए डिविडेंड भी देती आई है, वन पॉइंट फाइव रुपीज़ का डिविडेंड है। और उनका जो काम है ना बहुत बेहतरीन फंड एफ एम सी जी की कंपनी है। इसकी वेबसाइट को देखना, फॉरेन में अपने प्रोडक्ट्स बेचते हैं। ओके, फॉरेन तक इनके प्रोडक्ट्स जाते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं और आई थिंक पिकल्स वगैरह से रिलेटेड ये काम करते हैं। बहुत सारे मसालों से रिलेटेड शायद ये काम करते हैं। अशोका मसाला आपने नाम सुना होगा, तो उनका काम ये है जो कि फॉरेन में इनके ब्रांड जाते हैं। तो इस कंपनी की तरफ भी ध्यान दीजिएगा, काफ़ी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग ये शेयर हमें नज़र आता है। इसके अलावा अगर हम बात करें इस शेयर के आ, कुछ आ, अगर हम देख लेते हैं यहाँ पर, एक मिनट यहाँ पर देख लीजिए। तो ये देखिए स्मॉल कैप कंपनी है, तो इस चीज़ को याद रखिएगा। भाग जिस तरह स्पीड से रही है ना, जिस स्पीड से इसने आठ लगभग आठ गुना कर दिया आपके पैसे को with in with in a year, तो उसी तरीके से अगर गिरना शुरू किया तो गिरना भी आपको ये भा, भारी भी पड़ सकता है। तो इसलिए थोड़ा ध्यान के बाय ऑन डिप्स मिले और जितने छोटे लेवल पर मिले उसे ध्यान रखा। बट आर ओ सी बात की बात की जाए तो अट्ठाईस परसेंट की आर ओ सी है, जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग है। अगर बात की जाए कंपनी की ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है, बयालीस का इसका सी ए जी आर चल रहा है। और अगर बात की जाए इसके नेट प्रॉफिट की तो देखिए चौदह करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट, जो पिछले काफ़ी क्वार्टर से अभी तक का नेट प्रॉफिट सबसे ज़्यादा है। अगर ईयर ऑन ईयर बेस पे भी बात की जाए तो अभी 2019 से सबसे ज़्यादा प्रॉफिट इसी साल इसने कमा के दिया है। अगर बात की जाए रिजर्व्स की, 207 करोड़ का रिजर्व्स, कंपनी अपने कर्ज को कम कर रही है, लगभग तेरह करोड़ रुपए का ही कर्ज है, चौदह करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट है। अगर कैश इक्विवेलेंट की बात की जाए साठ करोड़ रुपए का इनके पास कैश इक्विवेलेंट है। ओके, एज वेल एज बात की जाए अट्ठाईस का आर ओ सी है, प्रमोटर्स की holding thirty one point four four percent है, जो कि यहाँ पर घटती हुई नज़र आ रही है। बट अगर फॉरेन investors ने यहाँ पर देखिए क्या जंप मारी है। फॉरेन इन्वेस्टर ने 31 से सीधे 10 परसेंट की हिस्सेदारी यहाँ पर बढ़ा दी है। तो इस चीज़ को ध्यान देना है कि ये जो प्रमोटर्स है फॉरेन INVESTORS है, वो यहाँ पर हिस्सेदारी खरीदते जा रहे हैं। DIIS ने अपनी हिस्सेदारी कम कर दी है। पब्लिक के पास कितनी होल्डिंग है? पब्लिक के पास होल्डिंग केवल थोड़ी सी है, क्योंकि ये जो नाम है ये पब्लिक नहीं है, एक पर एक पर्टिकुलर पर्सन सी है या कोई इंस्टीट्यूशंस है, उन्होंने ही ये ले रखी है। अगर बात की जाए बीस, तेईस और तीन, छब्बीस, अठारह, उनतीस, तीस, मतलब इकतीस परसेंट की हिस्सेदारी और बाकी इकतीस ही कोई हिस्से में घटा दीजिए तो लगभग पच्चीस परसेंट की हिस्सेदारी पब्लिक के पास है। बाकी सारी हिस्सेदारी आपको D I S, F I S, foreign investors, okay, as well as promoters के पास ही मिलेगी। तो काफ़ी बेहतरीन कंपनी हमें इस चीज़ से नज़र आ रही है, बट दोबारा स्मॉल कैप कंपनी है तो इसकी तरफ ध्यान दीजिएगा। और बाकी इसके इसका भी फंडामेंटल एनालिसिस कर रखा है, ऊपर आई बटन पे आपको इसकी वीडियो मिल जाएगी, तो इस वीडियो को भी देख लीजिएगा। और बाकी कोई भी पोजीशन लेने से पहले आप ज़रूर अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछ लीजिएगा, क्योंकि ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है, just simply an educational video है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर करिएगा, एज वेल एज हमारे channel BOSSOFINDIANSHAREBAZAAR को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और हमें हम थोड़ी मदद करिए ताकि हमारा ये चैनल ग्रो हो सके, और जितना ग्रो होगा हम इतनी डेली बेसिस पे आपके लिए वीडियो लाते रहेंगे। So thank you so much, God bless.